सो हे दोस्तों, welcome to back my new videos. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ kinemaster के बारे में। दोस्तों kinemaster के बारे में इसलिए मैं बात करूँगा कि यहाँ पर आप देखेंगे ना तो kinemaster में जैसे कि मान लीजिए अगर आप कोई भी background को अगर आप कलर में change करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए कि अगर आपके पास येलो background है या फिर कोई भी background है उसे आप कलर में change करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने kinemaster को ओपन कर लेना है। kinemaster को ओपन करना, ओपन करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं तो मैं इसको फिर से मतलब शुरू से ओपन करके इसको, इसको दिखा देता हूँ। तो चलिए यहाँ पे जैसे हमने अपने kinemaster को ओपन किया, ओपन करने के बाद में बाद में कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे क्रिएट न्यू पे क्लिक कर देना है। क्रिएट न्यू पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर देना है। अब क्रिएट पे जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको एसेट का ऑप्शन आएगा। एसेट पे जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे कलर आपको देखने को मिल जाएंगे। मान लीजिए मुझे येलो पसंद है, येलो कलर मैंने ले लिया। इसके बाद में यहाँ पर तो दोस्तों जैसे ये कलर लेने के बाद में अब मान लीजिए कि यहाँ पर आपको कोई और कलर चूज करना है। जैसे कि मान लीजिए कि आपके पास यहाँ पर बहुत सारे कलर्स हैं, अब आपको येलो अच्छा नहीं लग रहा है, आप background change करना चाहते हैं कि नहीं मुझे और भी कोई मल्टीपल कलर चाहिए, यानी कि आपके पास जितना भी कलर हैं वो सब मुझे एक एक करके सारे कलर चाहिए। तो दोस्तों आपको यहाँ पर आप राइट साइड में देखेंगे कॉर्नर में यहाँ पे येलो का निशान मतलब कलर दिया गया है, जो कलर आपको ने सेलेक्ट किया है वही कलर यहाँ पे आपको मैच किया है। उसके बाद में जैसे उस पर आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर देखेंगे कलर का पूरा बॉक्स ही ओपन हो जाएगा, यानी कि आपके पास यहाँ पे जो कलर है ना, कलर के सारे बॉक्स ओपन हो जाएंगे। ओपन होने के बाद में मान लीजिए कि अगर मुझे ये ब्लू वाला कलर अच्छा लग रहा है तो मैं मुझे ब्लू पे क्लिक करना है और यहाँ पे येस पे जैसे क्लिक कर देंगे तो क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखेंगे वो कलर आ जाएगा। बट यहाँ पर देखेंगे, चलिए मैं कोई और कलर सेट कर देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे ब्लू नहीं आया बट ग्रीन आ गया। अब ब्लू नहीं आया उसका रीज़न क्या है, बट यहाँ पे एक बार मैं फिर से ट्राई करता हूँ। देखो ये ब्लू भी आ गया, मतलब नीला भी आ गया। तो दोस्तों इस प्रकार से ना आप मल्टीपल कलर, यानी कि आप अगर रेड लेना चाहते हैं रेड ले सकते हैं, आप अगर ब्लैक लेना चाहते हैं तो ब्लैक ले सकते हैं, आप अगर यहाँ पर ब्राउन लेना चाहते हैं तो ब्राउन भी यहाँ पर आप ले सकते हैं। मतलब मल्टीपल कलर आपके पास है, आप जो भी कलर चूज करके लेना चाहते हैं वो कलर आप यहाँ से ले सकते हैं और बहुत ही आसान तरीक़ों से आप अपने कलर को यहाँ पे मैच कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी था कि मतलब मैं आपको बताया कि जो background वीडियो का होता है वो कैसे लेते हैं और कौन-कौन से कलर्स लेते हैं। अगर आपको भाई और भी कलर चाहिए, जैसे आपको आपने फ़ोटो वगैरह क्लिक किया है उसका अगर आपको कलर चाहिए तो आपको वो भी मिल जाएगा। बट उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपने गैलरी लेयर में जाना है, मीडिया में आना है। मीडिया में आने के बाद में यहाँ पे आपको जो भी अपना मतलब कलर चूज कर लिए हैं आपने, मतलब डाउनलोड किया है या फिर आपने फ़ोटो क्लिक किया, यहाँ से आपको मिल जाएगा। बट हमने आपको कलर के बारे में, background के बारे में बताया है, तो background आप यहाँ से देख सकते हैं और इसके बाद यहाँ से आप ले सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए। दोस्तों मिलते हैं हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।